कार्तिक पूर्णिमा के बाद jamshedpur के स्वर्णरेखा नदी में गंदगियों का अंबार लग गया है। दरअसल दान किए गए कपड़े को भिखारियों ने नदी घाट पर ही छोड़ दिया और अब पैसे लेकर के चले गए। स्वर्णरेखा नदी से इस खबर का जायजा लिया है हमारे संवाददाता इंद्रजीत सिंह ने।
हम कहते हैं नदी हमारा जीवन है, नदियों को बचाए रखने की ज़रूरत है। मगर आपको jamshedpur की स्वर्णरेखा घाट की एक तस्वीर आपको हम दिखाना चाहते हैं कि कैसे ये हमारा जीवन बनेगा और कैसे इसको हम सुरक्षित रख पाएंगे, जबकि नदी में इतना कचरा है। ये कचरे को आप देख लीजिए किस तरह से जो वस्त्र है वो दान का वस्त्र है, वो नदी के घाट पे फेंका गया है। गुरु पूर्णिमा का दिन कल बीता है, जिसे हम कार्तिक पूर्णिमा भी कहते हैं। इस दिन दान पुण्य का समय था, लोग गंगा स्नान किए और उसके बाद जो दान पुण्य करने के पूजा पाठ करके अपने घर को चले गए। मगर ये दान पुण्य का सामान जो कपड़ा इत्यादि है वो कैसे पड़ा है? जाहिर सी बात है जो भिक्षाटन करने वाले लोग हैं उनकी यहाँ भीड़ रहती है और उन्हें ये दिया जाता है। ये आस्था भी है कि गुरु पूर्णिमा के दिन दान पुण्य करने से लोगों घर में सुख शांति वैभव आती है। मगर ये कैसा दान पुण्य कि इससे नदी खराब हो जाए, नदी अस्वस्थ हो जाए। और ये नदी अस्वस्थ होने के पीछे जिम्मेदार कौन है? दान पुण्य करने वाले लोग हैं या फिर जिला प्रशासन है, जिनकी जवाबदेही है कि इस तरह से नदियों पे जो कचरा लगा है उसे तत्काल साफ कर दिया जाए, अन्यथा मवेशी खाएंगे या फिर नदी में जाएगा तो वो गंदगी फैलाएगा। कुछ लोग हैं जिनसे जानने का प्रयास करते हैं। मैम पहले आप बताइए ना, ये दान पुण्य कितना जरूरी था कार्तिक पूर्णिमा का दिन?
दान पुण्य लोग हमारे सनातन धर्म में करते हैं, पर जैसे कि मैंने छठ में देखा है कि जिला प्रशासन ने बहुत अच्छे से नदियों को साफ़ करवाया है, साफ़ सफाई था। पर आज जैसे कि मैं आके देख रही हूँ तो यहाँ के लोग क्या दान पुण्य किए हैं पता नहीं है। और जैसे भिखारी लोगों ने लेकर दान उस समय ग्रहण तो कर लिया, पर यहीं पर फेंक कर उन लोग चले गए हैं। तो अगर उन लोगों को चाहिए नहीं था तो उन लोगों को लेना भी नहीं चाहिए था, पर यहीं पर गंदगी फैलाकर उन लोग चले गए हैं। तो मुझे भी नहीं समझ में आता कि ये किसको दोष दे, पर जो भी है नदी गं, गंदा हो गया है। नदी का।
मवेशी भी खाते हैं भैया, मवेशियों को भी बीमारी इससे हो जाता है। और ख़ास करके नदी की बात कर ले तो नदी भी गंदा हो जाता है। क्या कहेंगे आप एक शहरी होने के नाते?
मवेशी देखिए, जहाँ तक है कि पब्लिक को भी सोचना चाहिए कि नदी एक हमारा मतलब पानी जो जल है वही जीवन है, उसको कम से कम बचा करके रखें। और नदी में अगर आ रहे हैं अपना जो भी कुछ पर्व या त्यौहार मनाने के लिए तो उसे गंदा ना करें। और वो पब्लिक की भी अपनी जिम्मेदारी है और जिला प्रशासन की भी जिम्मेदारी है कि जो भी अभी यहाँ पे गंदगी फैली हुई है उसको जल्द से जल्द साफ़ कराया जाए, ताकि वो नदी जो है हमारा वो बचा रहे।
ये दृश्य को देख के क्या समझ में आता है?
ये मतलब ये तो आ, आ, मुझे बहुत शौक लगा कि आज मैं आ रहा हूँ ऐसा देखने के लिए। मेरे बच्चे ने जिद करा कि उसने उसको नदी जाना है, रिवर देखने के लिए जाना है। मैं लेकर गया, मैंने देखा कि इतना सारा गंदा यहाँ पे फैला है जो कि देख के बहुत ही ख़राब लगता है। ऐसे नहीं होना चाहिए।
नदी जो है उसको बचा करके रखना चाहिए, वही एक धरोहर है। अभी वो आप देख रहे हैं कि नदी में पानी एकदम कम ही होता जा रहा है और इतनी गंदगी फैली हुई है यहाँ पे जो कि आने का मन नहीं मन नहीं करता, जिससे कि बहुत सारी बीमारी फैलने का भी डर रहता है।
तो ये स्थानीय निवासी हैं जो नदी अपने बच्चों को दिखाने आए हैं, मगर वो देख करके आश्चर्यचकित है कि इस तरह से नदियां जब गंदी हो जाएगी तो जाहिर सी बात है जो जल ही जीवन है का हम नारा देते हैं, जिस नदियों को हम धरोहर समझते हैं, वो कैसे सुरक्षित रहेगी। इस तस्वीर को दिखाने के पीछे मात्र एक मकसद है कि नदियों को बचानी है। सरकार से लेकर के सामाजिक संस्था से लेकर के तमाम बड़े नेता लंबी लंबी बातें करते हैं और कहते हैं कि किसी तरह से नदियों को प्रदूषित होने से बचाना है, मगर कैसे बचाना है? क्या उनकी नज़रें इस पर नहीं पड़ती है? क्या वो नहीं सोचते हैं कि इस गंदगी के बाद नदी को कैसे बचाया जाएगा? अब देखने वाली बात यह है कि इस गंदगी के पीछे का कारण जो था वो साफ था, मगर इसे साफ कौन करेगा? जेएनएसी यानी नगर निगम, नगर परिषद नदी घाटों की सफाई तत्काल क्यों नहीं करती है? कारण कि उन्हें पता है कि अगर इन्हें छोड़ दिया जाएगा तो हवा के कारण या फिर किसी के कारण ये नदियों में जाएगी और नदी प्रदूषित हो जाएगा। अब देखना ये भी होगा कि इसे साफ सफाई कब कर होती है और कौन करता है। अपने सहयोगी नवीन प्रधान के साथ इंद्रजीत सिंह, samachar plus, jamshedpur.